अठारवी लोकसभा के तस्वीरे अब आपके और हम सब के सामने हैं लेकिन सवाल सब के जहन में ये और ये सवाल का जवाब मिलना भी ज़रूरी कि आखिर लोकसभा बनी कैसे 1919 का साल जब ब्रिटिश इंडिया ने एक कानून को बास किया था जसके बाद संसद के दो सदन का गठन हुआ उस वक्त इन सदनों को क्या कहा जाता पहले वह आपको बता देते हैं तो उस वक्त Central Legislative के नाम से एक सदन को जाना जाता था और Central Legislative Assembly और उपरी सदन को Council of State कहा जाता अब चुकि हम मोदी 3.0 की चर्चा कर रही हैं मोदी 3.0 यानि के 18 लोगसभा जिसकी तस्वीरे आपने चुनाओ के दोरान देखी भी और अब जब उस लोगसभा के स्पीकर की बात होगी तो उसमें ओम बिर्ला का नाम भी आएगा ओम बिर्ला लोगसभा के स्पीकर होंगे और क्योंकि ध्वनिमत से उन्हें स्पीकर चुन भी लिया क्या है विपक्षी इंडिया ब्लॉक के शुरेश को मैदान में उतारा गया था लेकिन यहाँ पर चुकि ध्वनिमत से ये सब कुछ साफ हो क्या तो इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी ये पांचवी बार है जब किसी के बाल्यों की दो बारा स्पीकर चुने गए है हाला कि अब तक सिरफ बलराम जा खड़ी हैं एक मादर ऐसे कहली जैस हैं जिन्ह उन्हें हrem लगातार दो बारी स्पीकर का कारेकाल पूरा किया है और अब बारी डिप्टी स्पीकर की है पिछली मोदी सरकार में डिप्टी इ मांग कर रहा है कि परंपरा ये है और उस परंपरा के मताबिक डिप्टी स्पीकर का पद जो है विपक्ष को मिलना चाहिए विपक्ष की मांग ये जरूर है हाला कि अब तक डिप्टी स्पीकर के पद को लेकर कोई तस्वीर साफ नहीं हुई है डिप्टी स्पीकर के पद के स पुछ भी सदन के अंदर नहीं हो सकता है और साल 2019 हिम्स की चर्चा करते हैं जब ब्रिटिश इंडिया में गर्मिन्मेंट ओफ इंडिया एक्ट पास हुआ इस कानून के सरी ही सदन का कठन हुआ था कानून के तहट सदन के दूस सदन बनाए गया है पहला सदन सेंट्रल लेजिलेटिव असेंबली जो निचला सदन था और दूसरा कांसल ऑफ स्टेड जो की ऊपरी सदन था संसत के दो सदनों को बनाने के सिफारिश मौन्ट फोर्ड रिफॉर्म के तरफ से की गई थी उस वक्त ब्रिटिस इंडिया में तद कालीन विदेश सचिव एडविन मौन्टागू और वाइसराय लॉर्ड जिनके हम चर्चा करते हैं जिने हम जानते हैं चेंस फोर्ड ने करें तो सेंट्रल लेजिलेटिव एसेंबली में 142 सदस से थे अब इनमें 101 सदस से चुने जाते थे जबकि 41 को नामित किया जाता था जिन 101 सदस्यों को चुना गया था उनमें 52 सामानी 39 मुसलीम 2 सिक 7 यूरोप के 7 जमिदार और 4 कारोबारी हुआ करते थे बाद में हाला के इसमें बदलाव लाया गया तीन सीटें दिली अजमेर मेवाड और नॉर्थ वेस्ट फ्रेंटियर प्रोविदेंस जोडी गई Central Legislative Assembly के लिए पहला चुनाओ नांबर 2020 में हुआ और आजादी के बाद जब Independence Act 1947 लागो हुआ उस वक्त Central Legislative Assembly को भंग कर दिया किया इसके बाद 1950 में समविदान लागो होने के बाद से Central Legislative Assembly का नाम लोक सभा और Council of State का नाम राज्ज सभार रख दिया गया तो आपको यह जानकारी कैसे लगी बताइए अगा जरूर और तमाम निउस अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं निउस एडीन बेहार चारकन मेरे साथ